एक अपर विश्वास का प्रस्ताव ऐसा है जिसमें प्रधान मंत्री और मंत्री मंदल के पती ना जनता को अविश्वास है ना सदन को अविश्वास है और एक अपर विश्वास प्रस्ताव लेकर आए मानने द्यक जी इसका उद्येश क्या है इसका उद्येश जनता में ब्रांटी खड़ी करने का उद्येश कॉंग्रेस ने 30 साल तक कोई सरकारों को चलने नहीं दिया चंद्रसेखर जी को सबसे पहले चरण सिंग जी को समर्थन दिया सरकार फिर चंद्रसेखर को समर्थन दिया सरकार देव गोड़ा को समर्थन दिया सरकार इनकी फित्रत मान्य वर अस्थीरता मोधिजी ने एंडिये ने भाजपा ने देश को स्थीर सासन दिया है इसलिए देश. आपके माध्यम से और इस सदन के माध्यम से पूरे देश की जनता को बताना चाहता हूं और धन्यवाद भी करना चाहता हूं आजादी के बाद कोई एक सरकार और कोई एक नेता में जनता को सबसे ज्यादा विश्वाज है तो ये नरेंद्र मोदी जी की सरकार, नरेंद्र मोदी जी के जहन में गरीबी का डंक भी था, दंस भी था, क्यूंकि वो सोयम गरीब के घर से आकर इस सबसे बड़ी पंचायत में आई अगर आप जनता के बीच में जनता के मुद्दों को लेकर नहीं जाएंगे, ऐसे गलत मुद्दे लेकर जाएंगे, तो वहीं बैठना पड़ेगा झाल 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 झाल